इस सेशन के अंदर हमारे पास दो ग्रुप्स हैं जो इस वक्त बैठे हुए हैं। एक हमारा पेड मेंबर्स का ग्रुप है जो इस वक्त मेरे साथ जूम की मीटिंग में बैठा हुआ है क्योंकि उन्होंने कुछ case studies पे काम किया है। They are going to present that और आपको आज हम ये बताएंगे कि किस तरीके से आप केस स्टडी के ऊपर काम करके चीज़ों को प्रेजेंट कर सकते हैं। सेकंड जो है हमारे पास लाइव यूट्यूब के ऊपर लोग बैठे हुए हैं which are learning and listening from us, और इंशाल्लाह उनके कमेंट्स और उनके सजेशन जो है वो भी इस, इस पूरे के पूरे जो प्लेटफॉर्म के ऊपर हम आज आपको बताएंगे। अच्छा, आज का सेशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है क्योंकि दो case studies इंशाल्लाह आज हम मिलके भी करेंगे, क्योंकि दो तीन दिन से मैंने क्लास नहीं ली because of something wrong with the flu और गले का भी प्रॉब्लम था, तो बीच बीच में अगर मैं कफिंग करता हूँ जैसे खांसी बोलते हैं तो I am sorry for that in the beginning, और एनर्जी भी थोड़ी सी लो नज़र आएगी, but I will try to make it more optimized कि आपको लेक्चर की समझ आए। जूम के ऊपर सेशंस हमारे वही हुआ करेंगे जो केस स्टडी से रिलेटेड है, इस वजह से आज का लेक्चर भी जो है वो केस स्टडी से रिलेटेड है and we are going to see that in in a minute. अच्छा जी, सबसे पहले मेरी रिक्वेस्ट है उन लोगों से जो मेरे साथ लाइव जूम की मीटिंग में बैठे हुए हैं कि आप में से किन लोगों ने case studies के ऊपर काम किया है, अगर किया है and if you want to present that please send me the link on of Kaggle notebook ताकि हम वो लोगों के साथ शेयर कर लें and then they can comment on your notebook as well. ये एक अच्छा चांस है आप लोगों के लिए भी अपने जो चीज़ें हैं उनको प्रेजेंट करने का। सेकेंडली, अगर आप चाहते हैं कि आपकी आवाज़ जो है वो यूट्यूब पे ना जाए और आपकी तस्वीर भी ना जाए, प्लीज़ अभी ना आप प्रेजेंट कीजिएगा, पहले उन लोगों को प्रेजेंट करने दें जिनको कोई मसला नहीं है आवाज़ और वीडियो का, because I don't want कि आप बाद में कहें कि हमारी वो वीडियो वहाँ से डिलीट कर दी जाए एंड uh, फिर हमें कोई मसला हो। और ये चीज़ आप मुझे टेक्स्ट के अंदर बता सकते हैं। यूजुअली क्या होता है एज ए डेटा साइंटिस्ट आप लोग जब प्रेजेंट करते हैं आपका मेन मकसद होता है कि ज़्यादा लोगों तक आपकी आवाज़ जाए, ज़्यादा लोगों तक आपकी जो नोटबुक है वो जाए, ज़्यादा लोग आपके डेटा साइंटिफिक काम को या पोर्टफोलियो को देख सकें। ये प्लेटफॉर्म इसी वजह से आपको प्रोवाइड किया गया है क्योंकि बहुत ज़्यादा लोग आज भी देख रहे हैं और इंशाल्लाह फ्यूचर के अंदर तकरीबन चार से पाँच हज़ार लोग जो हैं विद इन वन वीक इस इस लेक्चर को देखने वाले हैं। सो इस तरीके से आपकी नोटबुक पे हो सकता है कैगल में आपके फॉलोअर्स बढ़ जाएं, आपके गिटहब पे फॉलोअर्स बढ़ जाएं, which can help you a lot. So it's a dual kind of advantage for you guys. चलें जी, देखते हैं कि कौन यहाँ पे प्रेजेंट करना चाहते हैं। हमारे पास अभी फिलहाल के लिए दो नोटबुक्स आई हैं, मैं दोनों के लिंक आपके साथ शेयर करता हूँ and then we will see कि कौन सी नोटबुक हम जो है वो पहले देखेंगे। जस्ट अ मिनट, उसकी रीज़न ये है कि मैं बाकी लोगों का वेट कर लूँ जो हमारे पास आने वाले हैं and then we will start this lecture basically. और इससे क्या होगा, हमें कम से कम थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, ज़्यादा नहीं करना पड़ेगा, पॉसिबिलिटी यही है, थोड़े से वेट से ये होगा कि काफ़ी लोग जो हैं हमारे पास यहाँ पे आ जाएंगे। सो <clears throat> मैं अपनी स्क्रीन आपके सामने शेयर करता हूँ और पहले नोटबुक को देखते हैं, फिर हम बात करेंगे कि ये नोटबुक किस तरीके से किसने प्रेजेंट करनी है। ठीक है, ये आपके सामने स्क्रीन शेयर हो रही होगी मेरे पास गूगल की, if if I am not wrong. ठीक है, मैं कोशिश करता हूँ कि कर्सर साहब भी यहाँ पे ले आऊँ, if I can show you that one, तो ये कर्सर भी आपके सामने आ गया होगा। Let me सी, अगर ये कर्सर साहब आपको नजर आ रहे हैं, can you see the green cursor? Yes और नो? चलें, नहीं भी आ रहा नजर तो कोई मसला नहीं है, वी विल सी दैट। तो ये हमारे पास पहली नोटबुक जो है वो जनाब ये है जी, trained three M L models on heart disease prediction, जिसको ऑलरेडी मैंने आपके साथ शेयर भी किया था। दूसरी नोटबुक है हमारे पास एहसान भाई की, which is feature engineering and model selection. ये दो नोटबुक्स हैं, ये दोनों प्रेजेंट करना चाह रहे हैं। इन दोनों नोटबुक्स का लिंक मैं आपको भेज रहा हूँ। आपसे मेरी रिक्वेस्ट ये है कि चैट के अंदर इन लिंक्स को देखें अभी, और चैट के अंदर जैसे आप इन लिंक्स को देखें please go through with these notebooks, और इनको एक दफ़ा आप गो थ्रू करें, साथ साथ मैं भी गो थ्रू करूंगा, और आपका कोई भी क्वेश्चन होगा then we can take those questions as well. क्योंकि नोटबुक को अगर हम एक एक सिरे से प्रेजेंट करने बैठ जाए ना, तब हमारे लिए प्रॉब्लम ये होती है कि हमारे पास टाइम थोड़ा सा कम हो जाता है। So let me see, notebook के लिंक्स जो हैं वो मैं चैट के अंदर भी आपको प्रोवाइड कर देता हूँ, ताकि सभी के लिए एक ही जगह पे नोटबुक के लिंक्स जो हैं वो आ जाए। वन डैश, तो डिस्क्रिप्शन में भी आपको लिंक मिल गए होंगे, ठीक है। <clears throat> ओके जी, स्टार्ट करते हैं जी। सबसे पहले हमारे पास जो नोटबुक है वो ये वाली है जी, हार्ट डिजीज डेटा सेट के ऊपर ट्रेंड थ्री एम एल मॉडल्स की। मैंने स्क्रीन शेयर कर दी है और मैं रिक्वेस्ट करूंगा हमजा से कि प्लीज़ आप आएँ और इसको प्रेजेंट करें और बताएं कि आपने इस नोटबुक में क्या किया हुआ है। मैं इसको स्क्रॉल डाउन करता जाऊंगा फिर, ठीक है।
अस्सलाम वालेकुम।
वालेकुम सलाम। थोड़ा सा ऊंचा बोलिएगा,
जी मेरी आवाज़ क्लियर है?
क्लियर है लेकिन थोड़ी कम है, बट इट्स फाइन जी, प्लीज़।
तो ये सबसे पहले मैंने स्टार्ट में अपना इंट्रोडक्शन बताया इसमें।
ठीक है, यहाँ पे आपने अपना इंट्रोडक्शन बता दिया, राइट।
ठीक है। ठीक है। देन मैंने जो मेरा एनालिसिस का गोल था वो मैंने बताया इसमें मैं क्या करूँगा, डाटा प्रिपरेशन करूँगा, ठीक है, ईडीए करूँगा, मॉडल ट्रेनिंग करूँगा और जो मॉडल एवोल्यूशन एंड कंपैरिजन है ये करूँगा।
हम्म
क्योंकि मेरा मेन एम यही था कि मैंने ना तीन एमएल मॉडल्स को ट्रेन करना है और उनका ना रिजल्ट शो करवाना है।
तीन एम एल मॉडल्स ही क्यों?
ऐसे ही दिल करा था सर कि तीन ही कर लेते हैं।
ठीक हो, नहीं नहीं, अच्छा, मैं मैं सिर्फ इस वजह से पूछ रहा हूँ ताकि पता चले। अच्छा, आपने तीन ये वाले मॉडल सेलेक्ट किए हैं, decision tree, random forest and XGBoost, ठीक है, ठीक हो गया, जबरदस्त।
जी। एक्स जी बूस्ट ये मैंने तीन सेलेक्ट किए हैं।
और एवोल्यूशन मैट्रिक्स आपने ये चार रखे हैं, आपने पहले बता दिया, ठीक है।
और देन ये ये चार रखे हैं।
अब डेटा सेट के बारे में बताइएगा।
देन थोड़ा सा मैंने डेटा सेट के बारे में बताया, थोड़ा उसकी जो एट्रीब्यूट्स थे उसके बारे में यहाँ पे लिखा है, जो मेटा डाटा जिसे आप हम कहते हैं उसके बारे में थोड़ी यहाँ पे मैंने इन्फॉर्मेशन दी है कि हार्ट डिजीज़ का डेटा सेट है और हमने जहाँ से ये उठाया केगल की नोटबुक से।
हम्म
अगर आप स्क्रॉल डाउन कर लें थोड़ा सा।
हम्म ये डेटा सेट है हमारे पास।
ये डेटा सेट है।
ठीक है, ये डेटा सेट मैंने बाकी लोगों को भी प्रोवाइड किया हुआ है। सो अगर आप लोगों के पास ये डेटा सेट है सो यू शुड नो कि ये डेटा सेट आपको ऑलरेडी मैंने दिया हुआ था। सो ये डेटा सेट का लिंक भी हमने प्रोवाइड किया है। अब यहाँ पे बताइएगा इंपोर्ट लाइब्रेरी से आगे।
यहाँ पे हमने लाइब्रेरीज को इंपोर्ट किया, जो हम रैंडमली जो पांडास, नमपाई, मैटप्लॉटलिब, सीबॉर्न और प्लॉटली की करते हैं। देन उसके बाद मैंने एमएल की लाइब्रेरीज को इंपोर्ट किया है और उसके बाद मैंने कुछ मैट्रिक्स से उसे किया इम्पोर्ट। थोड़ा सा नीचे करते हैं, स्क्रॉल डाउन।
हम्म ये मैट्रिक्स आ गए,
तो और जो to pre process the data, जो हमारे पास स्टैंडर्ड स्केलर हो गया, मिनमैक्स स्केलर हो गया और सिंपल इम्प्यूटर, ये सब चीज़ें मैंने इंपोर्ट की यहाँ पे।
लेबल इनकोडर हो गया, ठीक है।
देन जो हमारे बेसिक स्टेप हैं, जो हम डाटा को रीड करते हैं सबसे पहले, वो परफॉर्म किया यहाँ पे।
ठीक है, डेटा रीड हो गया, ऐड कर लिया, शेप, कॉलम्स आ गए।
इंस्पेक्ट किया डाटा को, हेड कर लिया, शेप दिखा दी, आउटपुट में थोड़ा सा बता दिया, कॉलम्स बता दिए, इन्फो की जो कमांड है वो लगा दी
अच्छा, एक चीज़ अच्छी है यहाँ पे, और यहाँ पे जो मेन चीज़ है वो ये है कि 920 patients and 16 features in the data set. तो हर एक चीज़ की आप आउटपुट यहाँ पे प्रिंट करके लिख रहे हैं एज ए टेक्स्ट। ये एक अच्छी चीज़ है, तो ये सभी को ये फॉलो करनी चाहिए। डी एफ कॉलम्स आ गए,
जी। और फिर डी एफ डॉट इन्फो आ गया कि जिससे हमें ओवरव्यू मिल जाता है डाटा का काफ़ी हद तक।
ठीक है।
थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करते हैं सर।
हम्म
ये हमने डी एफ डॉट इन्फो की कमांड लगाई है जिससे हमें रोज़ के बारे में और जो कुछ मिसिंग वैल्यूज़ हैं वो यहाँ पे हमें पता चल जाती हैं, और जो
हम्म ठीक हो गया।
कैटेगरीज की टाइप्स हैं। ये स्टैटिस्टिकल समरी है यहाँ पे बताई है मैंने डाटा सेट की।
हम्म ठीक है, जो भी न्यूमेरिक डेटा सेट है उसकी सारी कैटेगरिकल समरी, डिस्क्रिप्शन डिस्क्रिप्शन आ गई स्टैटिस्टिकल समरी के बेस पे।
देन यहाँ पे ऑब्जर्वेशंस बताएंगे जो कि अभी तक मैंने ऊपर जो काम किया उसकी सारी, ताकि स्टेक होल्डर को मैं बता सकूँ कि क्या चल रहा है अभी तक, यहाँ पे मैं क्या परफॉर्म कर रहा हूँ।
ठीक हो ठीक हो गया।
ठीक है, फिर मैंने जो चूज़ किया वो किया कि डाटा को ना एक्सप्लोर करता हूँ डिफरेंट कॉलम्स को।
हम्म
तो यहाँ पे फिर मैंने एक्सप्लोर करना शुरू किया डिफरेंट कॉलम। सबसे पहले तो मैंने उस कॉलम को एक्सप्लोर किया नम वाले को, जो हमारा टारगेट वेरिएबल होगा आगे जाके। ठीक है, इसको एक्सप्लोर किया, इसका प्लॉट बनाया,
हम्म ये प्लॉट बन गया,
ठीक, प्लॉट प्लॉट बन गया। और जो इसमें ऑब्जर्वेशन थी वो यहाँ पे मैंने शो की हैं, बताई हैं। देन एज के कॉलम को एक्सप्लोर किया,
सही हो गया। जारी बात है ये लिंक्स हमने प्रोवाइड कर दिए, if somebody wants to read तो वो रीड आउट कर सकते हैं। फिर एज का कॉलम आ गया।
फिर एज का कॉलम आ गया।
अच्छा, एक चीज़ मैं बाकियों को बता दूं, यहाँ पे ये स्क्रीन आपके सामने आ रही है, यहाँ पे कमेंट सेक्शन के अंदर जाके ना आप कोई भी कमेंट यहाँ पे कर सकते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे कमेंट कर सकते हैं कि फ़लाँ जगह पे फ़लाँ कोड के अंदर कौन सी चीज़ ऐसी थी जो आपने ये क्यों यूज़ की, या आपका कोई भी क्वेश्चन आप यहाँ पे लिखें and we will be answering that those questions after the after having this notebook presentation इंशाल्लाह।
ठीक हो गया। अच्छा जी, हम थे ग्राफ के बाद यहाँ पे एज कॉलम के ऊपर।
एज कॉलम पे।
यहाँ पे आपने मैक्सिमम एज मिनिमम एज देख ली, ऑब्जर्वेशन देख ली इसकी।
मैंने इसका प्लॉट बनाया डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ एज चेक की ज़रा।
ठीक है। <coughs> तो ये नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन लगती है बाकियों को या नहीं? क्या लगता है ये नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन है? आपको क्या लगता है हमजा?
जी मुझे तो लग रही है यू शेप्ड।
ठीक है, बेल शेप इसे बोलते हैं, यू उल्टा किया हुआ है। सही हो गया। चेस्ट पेन की ये वैल्यू आ गई, value count, asymptomatic non anginal, और इस पर हमने अच्छा खासा काम भी किया हुआ है। सो ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं हमने ऑलरेडी भी बताई हैं पिछले लेक्चर्स के अंदर। So I will just move directly कि आपके हर कॉलम का जो आपने यहाँ पे बताया हुआ है चीज़ें पास।
सर यहाँ पे मैं एक बात ऐड करना चाहूँगा, वो ये कि जो मैंने यहाँ पे जो मेन चीज़ बताई है वो यही कि जो हर कॉलम को एक्सप्लोर करने के बाद ना, और जैसे अभी आप थोड़ा सा ऊपर कर रहे हैं,
जी जी। हम्म हम्म। यहाँ पे
ये जैसे क्लिनिकल रेलेवेंस या रेलिवेंस, जी ये मैंने बताने की कोशिश की है जो स्टेक होल्डर है उसको मैं बता सकूँ कॉलम में क्या चल रहा है।
क्लिनिकल रेलेवेंस, हाँ
अगर वो टेक्निकल बंदा नहीं है इस फील्ड का, उसकी डोमेन ही मेडिकल की नहीं है, तो मैं उसको बता सकूँ ताकि उसके लिए ईजी रहे।
सही है। हम्म हम्म।
तो यही मैंने यहाँ पे डिफरेंट कॉलम्स को एक्सप्लोर किया, तकरीबन सबको ही एक्सप्लोर किया और ये ज़्यादा बताने की कोशिश की है कि यहाँ चल क्या रहा है, फलां कॉलम में इसका क्या मतलब है और इसको कैसे इंटरप्रेट करना है।
बिल्कुल यही बात है। ये इस चीज़ को और इस नोटबुक को इस वजह से मैं सामने आपके पहले लेके आया क्योंकि अगर आप राइट साइड पे देखें ना तो ये कंटेंट आ रहे हैं, ठीक है। तो कंटेंट्स के अंदर अगर आप गौर करें, target column, age column, CP यानी कि chest pain, T rest, BPS, cholesterol, FBS, rest ECD, ये सभी कॉलम्स को इन्होंने बाकायदा ऑब्जर्वेशंस के थ्रू देखा हुआ है। जो मैंने स्टार्ट में आपको तीन कॉलम्स का बताया था and I told you guys कि आपने बाकियों का देखना है, ठीक है। आप में से काफ़ी लोगों ने असाइनमेंट्स भी सबमिट करवाई होंगी, लेकिन this is a nice way to go with it. ठीक हो गया, मैं इसको थोड़ा सा नीचे करता हूँ। तो ये आपने सारे के सारे कॉलम्स देखे हैं या कोई मिस भी किया है?
आई गेस सारे देखें सर।
ठीक है, कौन सी मेजर चीज़ें आपने हर कॉलम की देखी हैं? जाहिर बात है हम सारी स्टैट तो हर कॉलम पे नहीं लगा सकते कि सारी की सारी स्टैट उठाई हर कॉलम पे लगा दी। कौन सी मेजर चीज़ें आपने देखी?
ज़्यादातर तो वैल्यू काउंट और जो जैसे ये जो थैल है इसके अंदर नॉर्मल क्या है, उसका रिवर्सिबल डिफेक्ट क्या है, इसका मैंने बताने की कोशिश की है। ये टर्मिनोलॉजीज बेसिकली हैं क्या।
हम्म, ठीक है। अच्छा, डाटा क्लीनिंग पे फिर चलते हैं। सेकंड स्टेप जो हमारा डाटा क्लीनिंग है, ऑब्वियसली मिसिंग वैल्यूज बहुत ज़्यादा थी। आपके पास जो बेस्ट वे था मिसिंग वैल्यूज को आपने कैसे डील किया?
सर पहले मैंने ट्रेडिशनल जो मेथड है हमारे मीन मोड मीडियन उनसे किया था, लेकिन जिसकी वजह से ना डाटा के अंदर बायसनेस काफ़ी आ रही थी, स्पेशली जो सबसे ज़्यादा जिसकी मिसिंग वैल्यू आएगा सी ए की है, तो
हम्म हम्म बाइसनेस आ रही थी और बाकायदा इम्बैलेंस ये बन रहा था पूरी की पूरी, अगर कैटेगरी को देखा जाएगा तो।
जी वो मैंने प्रॉपर उसको करके देखा पहले, लाइक उसको मिसिंग वैल्यूज से देखा कि मीन से कितना वो हो रहा है और मोड से कितना, मतलब मीडियन से कितना चेंज आ रहा है।
हम्म
तो देन उसके बाद जो आपने हमें जो तरीका सिखाया machine learning method to compute missing values, then वो यूज़ किया यहाँ पे।
ठीक है, तो दोनों में क्या फ़र्क आपको नज़र आया उसमें?
कि इसमें डाटा बायसनेस कम है।
बाइसनेस कम है और आपके पास रैंडम वैल्यूज आ रही हैं, ये नहीं है कि एक ही तरह की वैल्यूज आ रही हैं या जैसे कांस्टेंट होती है।
जी।
तो ये वही फंक्शन है जो मिसिंग वैल्यूज का हमने बनाया था, आपने डायरेक्टली इसे यूज़ करके मिसिंग वैल्यूज को इम्प्यूट कर लिया, ठीक है।
जी।
और अभी आपके पास एट द एंड जो मिसिंग वैल्यूज थी हर किसी की जितने जितनी परसेंटेज थी वो आपने उनको इम्प्यूट कर लिया, और साथ में ये भी बताया कि रैंडम फॉरेस्ट के थ्रू आर एम एस सी कितनी है और आर स्क्वायर कितने है फॉर ईच वैल्यू। ऐसे ही है जी?
जी।
ठीक हो गया, ये मिसिंग वैल्यूज होंगी। ये हमने काम पहले किया, मैं इस वजह से नहीं बता रहा इसको ज़्यादा। और अब आपने ये भी यहाँ पे बताया कि मैंने ये मेथड यूज़ क्यों किया, विच इज़ वेरी नाइस, क्योंकि लोग क्या करते हैं मेथड यूज़ कर लेते हैं, ये नहीं बताते कि हमने क्यों यूज़ किया, और उससे मसला क्या होता है जो बिगिनर्स होते हैं उनको समझ नहीं आती ये हो क्या रहा है। ठीक है, सही हो गया। आउटलायर्स के साथ साथ कैसे डील किया?
सर आउटलायर्स को ऐसे ही जाने दिया,
आउटलायर्स नहीं रिमूव किया आपने, रीज़न क्या है?
नहीं रिमूव किए, पहले किए थे फिर मैंने रीजन सर आपने रीजन आपने नहीं किए थे तो फिर जाने देते।
नहीं, मैंने नहीं किया था, मैंने रीज़न भी बताई थी। मैं रीज़न दोबारा से आपसे इस वजह से पूछ रहा हूँ क्योंकि लोगों को ये नहीं समझ आती कि आउटलायर्स रिमूव कब करने हैं, क्यों करने हैं, क्या वजूहात क्या है। जैसे कि मैंने बताया थ्री ऐसे केसेस हो सकते हैं जो बिल्कुल एक्सट्रीम पे हैं, ठीक है, और कुछ ऐसे हो सकते हैं जो बिल्कुल कम है, यानी कि जिसका जीरो बीपी है या टी रेस्टिंग ब्लड प्रेशर है वो तो मैंने रिमूव किया था ना, अगर आप गौर करें। और जीरो किसका ब्लड प्रेशर होता है भाई? ये तो फिर ऐसे इसकी बात यह है कि वो बंदे ने जिसने ब्लड प्रेशर इस यहाँ पे चेक किया वो ख़राब कर दिया, फिर यहाँ पे कोलेस्ट्रॉल लेवल जीरो हो ही नहीं सकता। So you should have something in the middle, ठीक है। सो ये चीज़ें आपने रिमूव करनी है, these are kind of outliers या आपकी क्या उसे बोलते हैं इरेगुलरिटीज इन द डेटा। बाकी हाईएस्ट वैल्यू जितनी भी हो इट डजेंट मैटर, सही है। हाँ, हज़ार पंद्रह सौ ना हो ब्लड प्रेशर, वो तो फिर आउटलायर ही है। तो ये इसके लिए डोमेन स्पेसिफिक नॉलेज होना ज़रूरी है। आपने ये रिमूव नहीं किया जीरो वाला? हम्म,
जी सर मैंने ये रिमूव नहीं किया।
ठीक है, ये रिमूव आपने करना है और इसमें अपडेट करना है, ठीक है। और ये क्वेश्चन जब आपकी मैं नोटबुक देख रहा था मैं तब भी देख रहा था कि अच्छा आपने ऐसे जाने दिए, so what could be different. तो मैंने ये बाकायदा इसका कोड भी दिया हुआ है, अगर आप नोटबुक चेक करेंगे जो मैंने अपलोड की थी तो वहाँ पे इसका कोड भी है, how to remove this specific row based on the criteria. तो आप क्या करेंगे, टी रेस बी पी एस जहाँ पे जीरो है वो रिमूव कर दो वो रोज, ठीक है। सो वो तरीकाकार आप देख लीजिएगा, ठीक है जी। आउटलायर रिमूव हो गए। फिर आगे आपके पास ये आपने दोनों से बना लिया, तो आप एक ही तरीकाकार यूज़ कर लो तो वो ज़्यादा बेस्ट है। प्लॉटली कोई रहने दो अपने पास, बाकियों को रहने, बाकी को निकाल दो,
ओके।
ठीक है, क्योंकि प्लॉटली जो है वो ज़्यादा आपको आइडिया दे देता है मीन मीडियन मॉड का भी, सो दैट्स फाइन। अच्छा जी, डिसीजन ट्री आपने पहले चलाया और फिर रैंडम फॉरेस्ट चलाया,
जी sir. Yes, and then XGBoost.
तो यहाँ पे एक्सजी बूस्ट की हेडिंग क्यों नहीं आ रही? क्योंकि आपने हेडिंग दी नहीं है, ठीक है। So you have to correct that one as well.
Skip हो गई यहाँ पे।
छोटी सी मिस्टेक है, इट्स फाइन, लेकिन इट्स बेटर जब आप इसको अपलोड करें तो चीज़ों का पता हो, ठीक है। अच्छा जी, तो आपने सिंपल तरीके से एक्सजी बूस्ट लगा दिया।
यस सर।
डिसीजन ट्री पे चलते हैं। आपने सिर्फ नंबर की वैल्यू जो हमारा टारगेट वेरिएबल था उसे साइड पे किया,
हाँ जी।
फिर <clears throat>
देन सर लेबल एनकोडिंग की उसकी, उसको ट्रांसफॉर्म किया है और जो डाटा को स्प्लिट करते हैं मैक्स ट्रेन बाय ट्रेन में वो किया है।
हम्म
देन जो हमने इसको प्रिडिक्ट कर दिया कि जो एवोल्यूशन मैट्रिक्स है वो लगा के।
ठीक है, ये यहाँ पे एवरेज माइक्रो क्यों रखा हुआ है?
सर ये मेरे दिमाग से निकल गया चीज़।
चैट जीपीटी जिंदाबाद। अब आज एक क्वेश्चन मुझे आया था नोटबुक के ऊपर कि सर जी जब चैट जीपीटी आ गया तो हम क्यों कोडिंग सीखें, ये इस वजह से सीखें।
आई गेस।
मेरे जैसा बंदा अगर पूछ ले तो आपको पता होना चाहिए माइक्रो क्यों लिखा है, ठीक है। और जब आप ऐसी कोई चीज़ लिखें कमेंट में वहीं पे लिख लें कि अगर कोई पूछे तो मैं कमेंट देख के बता दूं, सही है। सो ये ये जो ट्रिक्स होती है ना, ये बाकायदा जब आपने बड़े लेवल पे प्रेजेंट करना होता है, कमेंट्स को कोई भी नहीं बुरा कहता।
ठीक है, गॉट इट।
तो आप यहाँ पे हैशटैग लगा के average is equal to macro, micro आपको पता होना चाहिए ये क्यों डाली है, ठीक है। अब ये बाकी लोगों के लिए भी एक छोटी सी असाइनमेंट है, आपने ये इस तरह की चीज़ें जब भी लिखनी है आप हैशटैग यूज़ करेंगे, ठीक है। अच्छा जी, ये आपके पास एक्यूरेसी आ गई पॉइंट सिक्स जीरो, रिकॉल आ गया, एफ वन स्कोर आ गया। सो ये आपकी है जी डिसीजन ट्री की एक्यूरेसी सिक्स जीरो एट सिक्स। और फिर आपके पास रैंडम फॉरेस्ट आ गया। रैंडम फॉरेस्ट में भी आपने सेम काम किया, इसकी पॉइंट सिक्स थ्री है और पॉइंट सिक्स सिक्स थ्री तीनों recall score, F one accuracy and F one भी और प्रिसीजन भी। फिर एक्स जी बूस्ट में सिक्स सेवन है। तो आपके हिसाब से कौन सा बेस्ट परफॉर्मिंग एल्गोरिथम है?
सर जो मेरी मशीन और रिसोर्सेज के मुताबिक XGBoost.
एक्स जी बूस्ट बेस्ट है। एक चीज़ आपने नहीं की यहाँ पे जो मैंने आपको बताई भी थी कि आपने hyper parameter tuned for loop के थ्रू बेस्ट मॉडल को लगाना है, ठीक है। और गालिबन ये नोटबुक आपकी थोड़ी सी पुरानी है, इस वजह से शायद वो चीज़ें इसमें ऐड नहीं है। सो आपने ये ऐड करनी है और इसी नोटबुक को अपडेट करना है ताकि आपका फॉर लूप के थ्रू एक मॉडल नहीं, दो मॉडल नहीं, तीन मॉडल नहीं, कम से कम आठ मॉडल हो और सभी के हाइपर पैरामीटर ट्यून्ड हो।
Yes sir.
रात को लगा के छोड़ दें, ऑटोमेटिकली वो अपडेट हो जाएगा। सो ये जनाब आपकी समरी है मॉडल्स की, और ये एट द एंड आपने फाइनल समरी लिखी है। तो या तो समरी लिखते हैं या फाइनल समरी लिखते हैं, ठीक है। और at the end future outlook भी आप बताते हैं कि अच्छा ये तो मेरा काम है लेकिन इसमें और क्या हो सकता है, सही है। अब एक चीज़ जो मिसिंग है स्टार्ट के अंदर, वो आपकी कवर फोटो नहीं है इसकी।
Yes sir, वो मैं समझ गया था आगे कहने वाले हैं।
लिंक्डइन के प्रोफाइल आपने दे दी है, गिटहब की नहीं दी।
सही है, गिटहब और लिंक्डइन ये दोनों आपकी प्रोफाइल को बूस्ट करेंगे। सो ये नोटबुक का मैंने लिंक शेयर कर दिया बाकी लोगों के साथ, उनका कोई भी क्वेश्चन है they can write down in the comment section. और मैं यहाँ से अगर रिफ्रेश करूँ, मेरे पास सात कमेंट्स हैं। So I am also the editor of this book notebook, तो आप कमेंट सेक्शन के अंदर बता सकते हैं या पूछ सकते हैं कि कोई भी क्वेश्चन है कि नहीं। हमारे कई स्टूडेंट्स ने यहाँ पे लिखा हुआ है कि कंग्रेचुलेशन आपका डेटा साइंस की जर्नी के बारे में, ठीक है, सुपर कूल, कीप गोइंग, अच्छी चीज़ है। क्रिटिक्स होनी चाहिए, तारीफें, ये कौन सा फेसबुक चल रही है, समझ रहे हैं बात को, तारीफें नहीं करनी, क्रिटिक्स होनी चाहिए, क्रिटिक्स आपको फायदेमंद साबित होंगी, राइट।
बिल्कुल सही कह रहे हैं। इंडीड।
और कोई <clears throat> एक अच्छे वाला इसका जो है डिजीज प्रेडिक्शन का टाइटल आप अच्छे वाला चूज करें, ताकि जब उस टाइटल को आप लेके आएँ और लिखें तो लोग खुद से उसको पढ़ते ही इसके तरफ रागिब हो जाएं। क्यों? मैं यहाँ पे हार्ट डिजीज डेटा पे क्लिक करता हूँ और कोड पे जाके आप चेक करें कि ये शेयर्ड विद मी, अगर मैं यहाँ पे जाऊँ तो हमजा की नोटबुक भी यहीं पे होगी, if I am not wrong, let me see,
sir नीचे थोड़ा सा
ये वाली, ठीक है। सो आप चेक करें कि 17 अप वोट्स मिली हुई हैं, ये ब्रॉन्ज ऑलरेडी इसको मिला हुआ है। सो, इन्होंने क्या किया, बाकायदा U UCI heart disease data set पे अपनी नोटबुक अपलोड की। आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे जाके इनको अपवोट भी कर सकते हैं। So which is kind of a nice thing के जो आपको यहाँ पे हेल्प कर रहे हैं कोड को बताने के लिए, आप यहाँ पे अपवोट कर सकते हैं। और इससे क्या होगा, अगर आप कोड्स की तरफ देखें तो सभी जो नोटबुक्स हैं अभी तक के लिए वो हॉटनेस की बेस पे अगर हम मोस्ट वोट को देखें तो मैक्सिमम 33 वोट्स हैं। तो आज ही अगर सारे अपवोट करते हैं तो अभी ये हमारी नोटबुक सबसे ऊपर आ जाएगी। क्या ख्याल है, करें फिर अपवोट?
जी कर दें बिस्मिल्लाह।
चलें चलें देखते हैं जी। ये वाली नोटबुक आप जब जाएंगे ट्रेन थ्री मॉडल्स, ये वाली नोटबुक है, आप इसी नोटबुक को, इसका मैं लिंक आपको दे देता हूँ बाकियों को भी, ठीक है। लिंक मैंने दे दिया, आपने यहाँ पे आते यहाँ पे अपवोट के लिंक पे क्लिक करना है। ये 16 हो गए, ये मैं अपवोट कर रहा हूँ तो 17 हो गए। सो आप भी अपवोट करेंगे तो ये 33 से अबव हो जाएंगे, क्योंकि इस वक्त लोग जो बैठे हुए हैं मेरे पास 53 प्लस हैं। सो केगल की आईडी आपकी होना ज़रूरी है, अगर किसी की केगल की आईडी नहीं है प्लीज़ मेक इट। और सेकेंडली, जैसे आप नोटबुक ये देख रहे हैं, आप यहाँ पे जाके और यहाँ से नोटबुक को डाउनलोड भी कर सकते हैं। सो अगर आप यहाँ पे क्लिक करें, मैं इसको रीसेट करता हूँ, <clears throat> डाउनलोड कोड पे जाके आप पूरी की पूरी नोटबुक को भी डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है। So this also can help you. और अगर आपको लगे कि नोटबुक आपकी काम नहीं कर रही, सो आपने क्या करना है, इस एक कंपटीशन पे जाके डेटा कार्ड से डेटा डाउनलोड करना है, which is thirteen K B, then this will work, right. तो ये कुछ चीज़ें, लेट्स सी कि कितने लोग इसे अपवोट करते हैं। अभी तक तो सत्रह ही है, मैं रिफ्रेश करता हूँ, बाईस हो गए, एक और रिफ्रेश करें, तेईस हो गए। और बिलीव मी, आप भी इसी तरीके से नोटबुक अपनी शेयर कर सकते हैं and we can invite you for a talk, जिससे क्या होगा, एक आपकी मेहनत जो है वो रायगा नहीं जाएगी। जैसे बाकी लोग तरसते हैं कोई अपवोट कर दे, लेकिन we have a big community और इंशाल्लाह हम इसका फ़ायदा उठाएंगे इन अ पॉजिटिव वे। यहाँ पे हम कौन सा कोई इलेक्शन के लिए वोटें मांग रहे हैं, ये एजुकेशन के लिए वोटिंग हो रही है और पाकिस्तान की कम्युनिटी को, बल्कि मैं कहूँगा एशियन कम्युनिटी को आगे लाने के लिए। ट्वेंटी फाइव देखते हैं जी हमारी नोटबुक कभी ऊपर आती है कि नहीं आती। ये तो वही बात होगी, दो रुपये गिलास, दो रुपये गिलास, दो रुपये गिलास। लेट्स सी ये कहाँ तक पहुँचती है। और अभी तक अगर हम मोस्ट वोट्स को देखें तो हमारी नोटबुक जो है इस वक्त अट्ठाईस वोट के साथ ऊपर आ गई है, जो शेयर्ड विद मी वाली है, मतलब जो मेरी है। लेकिन अगर मैं ऑल नोटबुक्स देखूं तो यहाँ पे मोस्ट वोट्स की बेस पे अभी जो हमारी नोटबुक है वो यहाँ पे आ गई है सेकंड नंबर पे, ब्रॉन्ज मिल गया, ठीक है। और अब इससे भी ऊपर जाएंगे तो हो सकता है सिल्वर भी हो जाए। मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ, उनतीस हो गए। बाकी लोगों की केगल की आईडी नहीं है, जो लोग यहाँ पे बैठे हैं उनसे भी रिक्वेस्ट है कि वो भी कर दें इसे अपवोट। लिंक मैंने दे दिया, मैं लिंक दोबारा से दे देता हूँ। <clears throat> ठीक है जी, तो ले जनाब तैतीस सिल्वर मिल गया आपको जी, और यहाँ पे तैतीस ब्रॉन्ज के साथ आप ऊपर आ गए हैं तैतीस। ऑल में सबसे ऊपर आपकी है मोस्ट वोट्स वाली। So this is how we can work on Kaggle, और केगल पे इंशाल्लाह हम एक दूसरे को प्रमोट करेंगे और ये पोर्टफोलियो इस तरीके से आपका अच्छे लेवल पे जाएगा। अभी आप बाकी चीज़ों को भी इसमें इंप्रूव करें Hamza, and then you will share this notebook with us. Thank you ji.
Thank you sir.
आप इसमें कोई चीज़ फाइनली ऐड करना चाहें, यू गो फॉर इट, कि क्या आपको लगता है कि इसमें और क्या क्या ऐड मैं कर सकता हूँ।
सर मैं ये ऐड करना चाहूँगा कि जो अपवोट्स हैं दीज आर नाइस, बट जो कम्युनिटी है वो कमेंट्स करके क्रिटिक करे ताकि उसको फिर मैं इम्प्रूव कर सकूँ।
बिल्कुल ज़बरदस्त, इंशाल्लाह इंशाल्लाह लोग इस पे कमेंट भी करेंगे और आप अपनी सजेशंस भी लोग, लोग जो हैं वो दे सकते हैं।
ये मेरा फाइनल वर्ड था।
Thank you so much Hamza. लें जनाब, ये तो था जी हमारा पहला प्रेजेंटेशन, पहली प्रेजेंटेशन। आई नो कि थोड़ा सा हम फास्ट चल रहे हैं, रीज़न क्या है क्योंकि हमने इस पे ऑलरेडी काम किया हुआ है यूसीआई डेटा सेट पे, और यूसीआई का जो हार्ट डिजीज़ का डेटा है इस पे काम करने से आपको कम से कम ये अंदाज़ा होता है कि आप किस तरीके से अपनी नोटबुक को चलाएंगे, नोटबुक को अपलोड करेंगे केगल पे, and how you can work with other people. और एट द एंड आपने मल्टीपल एल्गोरिथम जो Machine Learning के उन पे चलाने हैं। एक मैं टास्क और यहाँ पे हमजा को दूंगा कि हमजा भाई आपने जब फाइनल नोटबुक को बना लेना है, एट द एंड टेंसरफ्लो की लाइब्रेरी को यूज़ करके at the end binary classification के लिए एक्टिवेशन फंक्शंस जो मैंने कल आपको बताया था, ReLU and at the end sigmoid आएगा, उसकी बेस पे भी आप क्लासीफाई करें एंड चेक कि अगर उससे एक्यूरेसी बढ़ती है, ठीक है। सो वो एट द एंड आप डीप लर्निंग एल्गोरिथम भी एक ऐड करें जिसे हम डीप न्यूरल नेटवर्क बोलते हैं। Thank you जी।